Hello everyone, welcome to my YouTube channel Shubham study GK. तो Indian geography की टेस्ट सीरीज में आज हम भारत के पर्वत से रिलेटेड ये वीडियो है। इस वीडियो को हम तीन पार्टों में कवर करेंगे। पहले पार्ट में हम उत्तर के पर्वत श्रृंखलाओं के बाद बात करेंगे और अगले पार्ट में, दूसरे पार्ट में हम दक्षिण और मध्य के पर्वत श्रृंखलाओं की बात करेंगे और तीसरे पार्ट में सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर सेट लगाएंगे। तो आज के इसका part number, lecture number four है और इसका, इस पर्वत, भारत के पर्वत श्रृंखला का ये part-1 है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। भारत के पर्वतों की बात करें तो भा-, संपूर्ण भारत के पू-, संपूर्ण भारत के क्षेत्रफल का 29.3% भूभाग पे पर्वत श्रृंखलाएं पाई जाती हैं। भारत के पर्वतों की बात करें तो उत्तर पर्वत श्रृंखला, मध्य और भा-, मध्य और दक्षिण की पर्वत श्रृंखलाएं हैं। उत्तर की पर्वत श्रृंखला की बात करें तो भारत के उत्तरी सीमा पर स्थित हिमालय पर्वत, ये हिमालय, हिमालय पर्वत श्रृंखला विश्व का नया मोड़दार, मोड़दार वलित पर्वत, मोड़दार और युवा वलित पर्वत है। तो भा-, अगर क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाए कि हिमालय किस प्रकार की पर्वत श्रृंखला है तो नवीन मोड़दार युवा वलित पर्वत श्रृंखला है। ठीक है, हिमालय की पर्वत श्रृंखलाओं को दो भागों, दो आधारों पर ज्ञात पढ़ा जा सकता है। पहले आधार पे आयु और आयु के आधार पर और दूसरा नदियों के आधार पर। तो चलिए एक एक कर अच्छे से डिस्कस करते हैं। पहले अगर भारत की पर्वत श्रृंखलाओं को आयु के आधार पर देखें तो आयु के आधार पर तीन, तीन भागों में बांटा गया है, बृहत हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक श्रेणी। बृहत हिमालय को महान हिमालय भी कहते हैं और इसके बाद लघु हिमालय मिडिल, मिडिल क्षेत्र में पाई जाती है और एक में शिवालिक श्रेणी आती है। महान हिमालय में ही माउंट एवरेस्ट जो कि विश्व की सबसे सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित चोटी है, इस बृहत महान हिमालय में पाई जाती है। अगर महान हिमालय की बात करें तो महान हिमालय की औसत ऊंचाई 6100 मीटर हिमालय श्रेणी सबसे प्राचीन है। तो महान हिमालय श्रेणी कौन सी है? सबसे प्राचीन श्रेणी है। इसका निर्माण 20 से 25 से 40 मिलियन वर्ष पूर्व हुआ था। विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी? माउंट एवरेस्ट, जो विश्व की सर्वाधिक ऊंची चोटी है, जिस नेपाल बॉर्डर पर स्थित है, भारत नेपाल सीमा पे स्थित है। तो वो क्या है, जिसकी ऊंचाई कितनी है? 8848 मीटर है, नेपाल में स्थित है। यह विश्व की सबसे ऊंची चोटी है और इसको नेपाल में सागर माथा के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? सागर माथा के नाम से नेपाल में जाना जाता है। किसको? माउंट एवरेस्ट पर्वत श्रृंखला को। आगे ब-, बात करें शिवालिक श्रेणी की। शिवालिक श्रेणी यह सबसे, ये हिमालय के सबसे बाह्य पर्वत श्रृंखला है। यह हिमालय के दक्षिण में स्थित है और सबसे नवीन श्रेणी है। तो हिमालय की अगर सबसे नवीन पर्वत श्रृंखला की बात करें तो वो कौन सी है? शिवालिक श्रेणी है और इसका निर्माण 2 से 5 मिलियन वर्ष पूर्व हुआ था। अगर लघु हिमालय या मध्य हिमालय की बात करें तो ये शिवालिक श्रेणी और महान हिमालय के बीच में स्थित पर्वत श्रृंखला है। ठीक है, तो ये आयु के आधार पर हो गया। अब नदियों के द्वारा, नदियों के आधार पर हिमालय पर्वत श्रृंखला की बात करें तो नदियों के आधार पर हिमालय पर्वत श्रृंखला को चार भागों में बांटा गया है: पंजाब हिमालय, कुमायूं हिमालय, नेपाल हिमालय और असम हिमालय।
अगर पहले पंजाब हिमालय की बात करें तो पंजाब पंजाब हिमालय सिंधु नदी और सतलज नदी के बीच के जो एरिया पाया जाता है, वहीं पे पंजाब हिमालय पाया जाता है। सिंधु नदी और सतलज नदी। और ये ये हिमालय पर्वत श्रृंखला क्या सबसे ज़्यादा चौड़ी है? क्योंकि क्योंकि ये पूरी भारत के उत्तर में उत्तर में स्थित पर्वत श्रृंखला है और हिमालय, पंजाब हिमालय के नाम से जानी जाती है। और इसके पंजाब हिमालय के अंतर्गत कौन कौन से भारत के स्टेट हैं, वो कौन कौन से स्टेट आते हैं? कश्मीर हो गया, लद्दाख हो गया, हिमाचल प्रदेश, ये हिमाचल प्रदेश राज्यों में फैला हुआ है पंजाब हिमालय। अगर पंजाब हिमालय की बात करें तो काराकोरम अगर पर्वत श्रेणी की बात करें हिमालय पर्वत श्रृंखला पे बहुत जो पंजाब हिमालय है, इस पर बहुत सारी श्रेणियाँ हैं तो उन्हीं में एक पहली श्रेणी है काराकोरम। काराकोरम पर्वत श्रेणी, इसको एशिया की रीढ़ भी कहते हैं। अगर एशिया की रीढ़ किस श्रेणी को कहते हैं? काराकोरम पर्वत श्रेणी को एशिया की रीढ़ भी कहते हैं। और इसी पर्वत श्रेणी में भारत का जो सर्वोच्च पर्वत चोटी है, क्या क्या नाम है उसका? K two Godwin Austen. K two Godwin Austen जो पर्वत श्रेणी है, जिसकी ऊंचाई कितनी है? आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर है। काराकोरम नाम को ये गाडविन ऑस्टिन ये भारत में कहाँ पे स्थित है? पंजाब हिमालय पे स्थित है। क्या? केटू गाडविन ऑस्टिन। इसकी ऊंचाई कितनी है? आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर है। काराकोरम पर्वत श्रेणी को पहले कृष्णागिरी के नाम से जाना जाता था। कभी कभी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि काराकोरम पर्वत श्रेणी को पहले किस नाम से जाना जाता था? कृष्णागिरी के नाम से जाना जाता था। काराकोरम पर्वत श्रेणी की बात यदि बात करें तो लद्दाख पर्वत श्रेणी की, तो लद्दाख पर्वत श्रेणी यह विश्व की सबसे तेज ज़्यादा तीव्र ढाल की पर्वत की रॉक पोसी लद्दाख की वाली चोटी है, अर्थात रॉक पोसी जो लद्दाख में पर्वत श्रेणी स्थित है, तो सबसे विश्व की सबसे तेज ढाल वाली चोटी कौन सी है? राकपोसी। कहाँ पे स्थित है? लद्दाख पर्वत श्रेणी पर स्थित है। लद्दाख पर्वत श्रेणी किसके अंतर्गत आता है? पंजाब हिमालय के अंतर्गत आता है। लद्दाख पर्वत श्रेणी की बात करें, जास्कर पर्वत श्रेणी, जास्कर के बाद पीर पंजाल पर्वत श्रेणी। जास्कर पर्वत श्रेणी के बारे में और ये एक बात और याद रखना, जो सिंधु नदी है, सिंधु नदी है ये किसके किसके बीच में स्थित है? जास्कर पर्वत श्रेणी और पीर पंजाल पर्वत श्रेणी। लद्दाख पर्वत श्रेणी और जास्कर पर्वत श्रेणी के बीच में स्थित है कौन? सिंधु नदी। तो सिंधु नदी कभी कभी पूछा जाता है कि सिंधु नदी किसके किसके बीच में बहती है, तो जास्कर पर्वत श्रेणी और लद्दाख पर्वत श्रेणी के बीच में बहती है सिंधु नदी। कौन कौन सी श्रेणी? लद्दाख और जास्कर, सिंधु नदी बीच में बहती है। लद्दाख पर्वत श्रेणी हो गई, सिंधु। पीर पंजाल पर्वत श्रेणी की बात, पीर पंजाल पर्वत श्रेणी हिमालय की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है। तो हिमालय की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? पीर पंजाल। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। धौलाधर, धौलाधर पर्वत श्रृंखला, धौलाधर पर्वत श्रृंखला की बात करें तो ये कुल्लू घाटी धौलाधर और पीर पंजाल पर्वत श्रेणी के बीच में स्थित है। ये धौलाधर श्रेणी जो है ये सबसे जो महान ग्रेट हिमालय है, जो ग्रेट हिमालय के अंदर, ग्रेट हिमालय, इसके बाद जो महा ग्रेट हिमालय, लघु हिमालय और इसके बाद शिवालिक श्रेणी। तो जो पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला है और जो धौलाधर गिरी है, ये दोनों किसमें आती हैं? मध्य हिमालय में। और काराकोरम हो गया, लद्दाख पर्वत श्रेणी, जास्कर, ये तीनों किसमें आ गई? ये आ गई ग्रेट हिमालय के अंतर्गत। और शिवालिक पर्वत श्रेणी अलग है, हिमालय की सबसे दक्षिण में स्थित पर्वत श्रृंखला है। तो कभी कभी एग्जाम में इनका क्रम पूछा जा सकता है कि उत्तर से दक्षिण की ओर का क्रम क्या क्या है। तो उत्तर से दक्षिण की ओर क्रम में पहले नंबर पे आ गया काराकोरम, इसके बाद लद्दाख पर्वत श्रेणी, इसके बाद जास्कर, इसके बाद पीर पंजाल, इसके बाद धौलाधर। उत्तर से दक्षिण और दक्षिण से उत्तर का क्रम भी पूछा जा सकता है। तो धौलाधर हो गया, पीर पंजाल हो गया, जास्कर हो गई, लद्दाख हो गई, काराकोरम। अधिकतर एग्जाम में उत्तर से दक्षिण का क्रम ही पूछा जाता है। कैसे? काराकोरम पहले नंबर पे कौन सी आएगी? काराकोरम आ गई। दूसरे नंबर पे लद्दाख, तीसरे नंबर पे जास्कर पर्वत श्रृंखला, तीसरे फिर इसके बाद पीर पंजाल और इसके बाद धौलाधर। एक इंपॉर्टेंट बात और याद रखना कि जो पंजाब हिमालय में जाफरन की खेती होती है, जाफरन के फूल से ही केसर को प्राप्त किया जाता है। जाफरन जाफरन की खेती कहाँ पे होती है? कश्मीर, जो पंजाब हिमालय वाला एरिया कश्मीर में जाफरन की खेती होती है, वहीं पे जाफरन जाफरन की खेती होती है और वहीं पे क्या होता है, जाफरन का जो फूल होता है उसी से केसर को प्राप्त किया जा सकता है। तो ये पंजाब हिमालय हो गया। अब बात करें कुमायूं हिमालय की, तो कुमायूं हिमालय को गढ़वाल हिमालय के नाम से भी जाना जाता है और ये उत्तराखंड राज्य में पाया जाता है। हिमालय राज्य जो है कुमायूं हिमालय, ये उत्तराखंड में फैला है। ये सतलज नदी और काली नदी के बीच में बीच में कुमायूं हिमालय वाला एरिया पाया जाता है। और कुमायूं हिमालय में बात करें तो कुमायूं हिमालय की सबसे बड़ी चोटी जो है, सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? नंदा देवी पर्वत है। नंदा देवी पर्वत जो सात हज़ार आठ सौ सत्रह मीटर है। नंदा देवी इसी कुमायूं हिमालय में बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री इसी हिमालय का हिस्सा है। और यदि नदियों के उद्गम की बात करें, क्योंकि ये सभी नदियाँ गंगा, यमुना, रामगंगा आदि नदियों का उद्गम भी कुमायूं हिमालय से ही होता है। ठीक है, तो नदियों का उद्गम कहाँ से होता है? कुमायूं हिमालय से होता है। कुमायूं हिमालय किस स्टेट राज्य में है? उत्तराखंड राज्य में है। और किस किस नदियों के बीच में? सतलज नदी और काली नदी के बीच में है। कौन सा है? कुमायूं हिमालय। ठीक है, और इसकी सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है? नंदा देवी। और पंजाब हिमालय की कौन सी थी? केटू गाडविन ऑस्टिन। आगे नेपाल हिमालय की बात करें तो नेपाल हिमालय काली नदी और तिस्ता नदी, ये तिस्ता नदी हो गई, ये काली नदी के बीच में स्थित है नेपाल पर हिमालय, नेपाल हिमालय। ठीक है, और नेपाल हिमालय की सबसे पर्वत चोटी कौन सी है? जो विश्व की सर्वाधिक पर्वत चोटी है, ऊंची चोटी है, कौन नाम है उसका? एवरेस्ट, माउंट एवरेस्ट। ठीक है, आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर। इसी हिमालय में धौलाधर, अन्नपूर्णा, मकालू, कंचनगंगा, कंचनजंगा पर्वत श्रेणी भी है। जो कंचनजंगा पर्वत श्रेणी है, ये भारत की दूसरी सबसे ऊंची पर्वत, सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है। पहली पर्वत श्रृंखला कौन सी थी? गेटू गाडविन आस्टिन। दूसरी कौन सी हो गई? कंचनजंगा। तीसरी कौन सी थी? नंदा देवी। जो कंचनजंगा, इसका विस्तार किस किस राज्य में? नेपाल में है और सिक्किम राज्य में फैला हुआ है। ठीक है, आगे बात करें असम हिमालय की, तो असम हिमालय तिस्ता नदी और ब्रह्मपुत्र नदी के बीच का जो एरिया पाया जाता है, ये असम हिमालय के, असम हिमालय के नाम से जाना जाता है। ठीक है, और ये किस किस राज्य में फैला है? क्योंकि तिस्ता नदी और ब्रह्मपुत्र नदी के बीच में है, तो सिक्किम राज्य हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, असम राज्यों में फैला हुआ है। हिमालय के निक-, हिमालय से निकलने वाली हिमालय से निकलने वाली नदियाँ क्या होती हैं? सतत वाहिनी होती हैं, अर्थात सदा जल से भरी रहती हैं। और इन, क्योंकि इन नदियों के उद्गम कहाँ से होता है? ग्लेशियर से होता है, इसलिए हमेशा जल से भरी होती है। एक बात और याद रखना कि हिमालय का विस्तार किस किस राज्य में, किस किस राज्य में है? तो देखो उत्तर से बात करें तो लद्दाख, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, नेपाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मेघालय। एक इंपॉर्टेंट बात, उत्तर प्रदेश जो है ये हिमालय के अंतर्गत नहीं आता है, क्योंकि उत्तर प्रदेश किस राज्य किसके अंदर आता है? मैदानी क्षेत्र के अंतर्गत आता है। अतः हिमालय के पूर्व, यदि हिमालय के पूर्व से पश्चिम की ओर बात करें कि प्रमुख पर्वत श्रृंखला की बात करें तो पहला नामचा बरवा, नामचा बरवा, बर, नामचा बरवा पर्वत जो सबसे पूर्व में स्थित पर्वत श्रृंखला है, इसके बाद कंचनजंगा, इसके बाद मकालू पर्वत, इसके बाद एवरेस्ट, इसके बाद अन्नपूर्णा और धौलागिरी। ये क्रम भी आप याद रखना, कौन सा? पहले नामचा बरवा, कंचनजंगा, मकालू, एवरेस्ट, अन्नपूर्णा और धौलागिरी। ये पर्वत श्रृंखला का। अगर पटकाई पर्वत श्रृंखला की बात करें, पटकाई पर्वत श्रृंखला जो भारत के, भारत और म्यांमार की अंतर्राष्ट्रीय सीमा का निर्धारण करती है, भारत और म्यांमार की अंतर्राष्ट्रीय सीमा का निर्धारण करती है पटकाई, कौन सी? पटकाई पर्वत श्रृंखला। कभी कभी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि जो पर, पटकाई पर्वत श्रृंखला है किसके बीच सीमा का निर्धारण करती है? तो भारत और म्यांमार के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। इस पर्वत श्रृंखला की ऊंचाई हिमालय से बहुत कम है, अर्थात ये हिमालय से क्या है, कम ऊंचाई की पर्वत श्रृंखला है। ये पर्वत श्रृंखला किस किस राज्य में फैली हुई है? तो ये पर्वत श्रृंखला असम, नागालैंड, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम राज्य में फैली हुई है। पटकाई पर्वत श्रृंखला तीन भागों से बनकर बनी है। कौन कौन सी? पटकाई बम, खारो, खासी, जयंतिया की पहाड़ियाँ जो कि असम राज्य में, लुगा, लोसाई की पहाड़ियाँ, तीन राज्यों से, तीन भागों से मिलकर बनी है पटकाई की पहाड़ियाँ। कौन कौन सी? पटकाई बम, गारो खासी, जयंतिया की पहाड़ियाँ हो गई और इसके बाद लोसाई। ये लोसाई सबसे साउथ में है, ऊपर पटकाई बम, इसके बाद बीच में गारो खासी जयंतिया की पहाड़ियाँ हैं। नागा पहाड़ियाँ पूर्व में नागालैंड में स्थित है। जो नागा पहाड़ियाँ हैं, नागा पहाड़ियों की बात करें तो ये पूर्व में कहाँ पे? नागालैंड पे स्थित हैं और ये भी अंतर्राष्ट्रीय भारत और म्यांमार की अंतर्राष्ट्रीय सीमा निर्धारित करती है। तो भारत और म्यांमार के बीच अंतर्राष्ट्रीय दो कौन कौन सी? पहली पटकाई पर्वत श्रृंखला, दूसरी कौन सी पर्वत श्रृंखला? नागा की पहाड़ियाँ, ये भी भारत नेपाल के बीच सीमा का निर्धारण करती हैं। तो ठीक, आज की इस वीडियो में इतना ही। अगले इसका ये part-1 था, part-2 में इसके बाद इसमें हम मध्य हिमालय, मध्य, मतलब मध्य भारत की पर्वत श्रृंखलाओं और दक्षिण भारत की पर्वत श्रृंखलाओं के बारे में डिस्कस करेंगे। इसके बाद जो थर्ड लेक्चर आएगा उसमें सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर सेट लगाएंगे। Thank you, thank you for watching. Share करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.